आज की वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाली है। हम समझेंगे कि भाई जो टाटा स्टील का स्टॉक है वो क्यों इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहा, क्या इसके पीछे के रीज़न है कि स्टॉक पाँच दिन में लगभग चार परसेंट तक नीचे गिर चुका है, पूरे एक महीने में कोई ख़ास ग्रोथ नहीं है, पूरे छः महीने में कोई ख़ास ग्रोथ नहीं है, बल्कि चार परसेंट का डाउनफॉल ही है। और पूरे एक साल का बात करें तब भी बीस परसेंट तक का ही रिटर्न इस कंपनी ने दिया है। तो क्या चल रहा है बेसिकली टाटा स्टील में, इसको हम समझेंगे। क्या अपडेट्स हैं, क्या न्यूज़ हैं, इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक अपडेट को देखते हैं कि बेसिकली ओवरऑल ऐसी क्या रीज़न रहे हैं जिसकी वजह से टाटा स्टील में कुछ खास ग्रोथ नहीं हो रही। मैंने बिजनेस स्टैंडर्ड का एक आर्टिकल खोला हुआ है। इस आर्टिकल को पब्लिश किया गया था अठारह अक्टूबर 2024 को, जो कि आप क्लियरली स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पर हमें एक बात बहुत क्लियर देखने को मिल रही है कि जो स्टील सेक्टर है उसमें बड़ा इम्पैक्ट हमें देखने को मिला है। जितने भी डोमेस्टिक प्लेयर हैं, यानी कि वो प्लेयर जो इंडिया के लिए ही काम करते हैं स्टील सेक्टर से रिलेटेड, उनको बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है, उनकी सेल्स पे बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है। अब असर क्यों पड़ रहा है, इसके पीछे के क्या रीज़न है, इसको एक बार हम समझते हैं। भारत का जो स्टील इंपोर्टर है वो बहुत ही तेज़ी से इंपोर्ट कर रहा है, यानी कि स्टील को इंडिया में बहुत बड़ी क्वांटिटी में लाया जा रहा है। और इसी वजह से जितने भी डोमेस्टिक स्टील इंडस्ट्रीज़ हैं, जो घरेलू स्टील इंडस्ट्री हम इनको कह सकते हैं, उन खिलाड़ियों के लिए मुनाफे पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। और अगर ये ट्रेंड कुछ इस तरह से ही चलता रहा, यानी कि इंडिया में स्टील का इंपोर्ट बढ़ता रहा, तो कहीं ना कहीं जो डिमांड और सप्लाई की जो चैन है वो ब्रेक हो सकती है, जिससे डोमेस्टिक स्टील इंडस्ट्री को बड़ा झटका लग सकता है। अगर हम फाइनल ईयर 2024 के थर्ड क्वार्टर को ऑब्जर्व करें तो लगभग 1.3 रेशो के हिसाब से रिपोर्ट के अनुसार डोमेस्टिक प्लेयर को बड़ा दबाव का सामना करना पड़ा और उनकी फाइनेंशियल स्थिति भी काफ़ी हद तक गंभीर समस्याओं का सामना कर रही है। और इन्हीं कुछ रीज़न की वजह से टाटा स्टील में भी हमें कुछ खास ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही। अब सबसे बड़ा सवाल बस यही आता है कि बेसिकली ये इंपोर्ट इतना ज़्यादा हो क्यों रहा है, क्यों स्टील बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भारत में लाया जा रहा है, और अगर ऐसा हो रहा है तो डोमेस्टिक जो स्टील इंडस्ट्रीज़ हैं उनको क्यों इतना बड़ा लॉस हो रहा है, इसको एक बार हम बारीकी से समझते हैं ताकि आपको बहुत क्लियर हो सके कि बेसिकली ओवरऑल चल क्या रहा है। जैसा आपको पता है कि चीन, वियतनाम और जापान, इसी के साथ कोरिया से हम स्टील को ले रहे हैं और इन तीनों ही कंट्रीज से स्टील के दाम को बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया गया है। इन सभी कंट्रीज़ ने स्टील के प्राइस को बहुत ही ज़्यादा डिक्रीज़ किया है और इसका फ़ायदा इंडिया उठाने की कोशिश कर रहा है और इसी वजह से इंडिया का जो इम्पोर्ट है बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में बढ़ रहा है। I N D S slash R A ने यह बताया है कि high import value domestic price को चुनौती दे रहा है, जिससे कि मुनाफे पर दबाव पड़ रहा है और ये दबाव 1.7 के रेशो से हमें देखने को मिल रहा है। अब कहने का मतलब बहुत साफ है, अगर स्टील इंपोर्ट होकर सस्ता मिलेगा तो जो डोमेस्टिक प्लेयर्स हैं जिन्होंने पहले से ही काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी स्टील्स की परचेस कर रखी थी महंगे प्राइस पे, उनके लिए डिमांड और सप्लाई की चैन टूटेगी और कहीं ना कहीं उनको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। ओवरऑल ज़्यादा डिमांड बढ़ जाने की वजह से और सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से इंडिया में ये चैन ब्रेक होने वाली है, क्योंकि ज़्यादा सप्लाई आने से कहीं ना कहीं डिमांड बहुत तेज़ी से नीचे गिरेगी और डिमांड गिरने से जिन डोमेस्टिक प्लेयर्स ने स्टील्स को महंगे प्राइस पे ख़रीद रखा था उनके लिए बड़ी समस्या हो जाएगी अपने प्रॉफिट को निकालने में। आपको बताना चाहूँगा गाइस, चीन काफ़ी बड़ा एक्सपोर्टर है और का, और अगर चीन का स्टील बहुत तेज़ी से नीचे गिरेगा तो इसका इम्पैक्ट हर जगह पड़ता है, इंटरनेशनल मार्केट में भी पड़ता है। इनफैक्ट चाइना के अंदर भी स्टील का प्राइस गिरने से चाइना के जो डोमेस्टिक प्लेयर हैं उनके लिए भी एक प्रॉब्लम का सामना बनकर सामने आया है। अब क्या कर सकता है चाइना इसके लिए वो तो आगे ही पता चलेगा, लेकिन अगर ये प्राइस इसी तरह से गिरते रहे और इंडिया का जो इम्पोर्ट है स्टील में बढ़ता रहा तो कहीं ना कहीं इंडिया के जो डोमेस्टिक प्लेयर हैं उनको काफ़ी दिनों तक झटका लगने वाला है और कह सकते हैं कि काफ़ी क्वार्टर्स उनके अनप्रॉफिटेबल रहने वाले हैं। उसके बाद कहीं हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे स्टील के प्राइस बढ़ेंगे तो कंपनीज़ अच्छा मुनाफा भी बनाएंगी। फ़िलहाल अभी तो कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट कर रही हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी पे फ़र्क पड़ रहा है। अब आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यही एक रीज़न हम कह सकते हैं कि टाटा स्टील बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा है। तो सवाल ये है, क्या फाइनल ईयर या फिर हम बोले चार पाँच सालों के लिए स्टील सेक्टर ऐसा ही रहने वाला है? तो गाइज़ इसका आंसर बिल्कुल भी सही नहीं है कि स्टील सेक्टर ऐसा ही रहेगा। स्टील सेक्टर में आपको ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिलेगी।
अभी जितनी भी स्टील मेकिंग कंपनियाँ हैं वो स्टील का इंपोर्ट कर रही हैं और बहुत कम ही हमें देखने को मिल रहा है कि वो प्रॉफिट बनाने की कोशिश में है। ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि स्टील बहुत सस्ता है। इंपोर्ट करने के बाद जब स्टील का प्राइस बढ़ेगा तो उनको अच्छा मुनाफा होगा और इस वजह से फिर टाटा स्टील के स्टॉक प्राइस में और कंपनी के फाइनेंशियल प्रॉफिट में हमें ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। लेकिन सवाल बस यही है कि ये डाउनफॉल कब तक रहेगा चाइना के अंदर स्टील को लेकर, ये एक सबसे बड़ा मुद्दा है। अब देखते हैं कि भाई कब स्टील के प्राइस चाइना में बढ़ते हैं। जैसे स्टील के प्राइस चाइना में बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं टाटा स्टील के स्टॉक प्राइस में भी हमें ज़बरदस्त बदलाव देखने को मिलेंगे। तो क्या ये बहुत अच्छा मौका है टाटा स्टील में एंट्री लेने का? तो बिल्कुल गाइस, अगर आप लॉन्ग टर्म का गेम खेलना चाहते हैं, आप अगर लॉन्ग टर्म की जर्नी जीना चाहते हैं किसी भी स्टॉक के साथ, तो टाटा स्टील आपके लिए एक अच्छा स्टॉक साबित हो सकता है। लेकिन यहाँ पर हमेशा एक प्रिडिक्शन ज़रूर रहेगी कि भाई साबित हो सकता है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो कोई भी नहीं दे सकता। अगर कंपनी के इंपॉर्टेंट रेशोज पे नज़र डालें तो समझ आता है कि जो टाटा स्टील है इसका मार्केट कैप फ़िलहाल अभी दो लाख करोड़ के आसपास तक आ गया है। अगर कंपनी का पीई देखें तो 119 के आसपास आपको नज़र आएगा, यानी कि टाटा स्टील अभी भी बहुत हाई और बहुत महंगे प्राइस पे हमें देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय और return on equity Tata steel का कुछ खास नहीं है, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। पाँच साल में टाटा स्टील ने कोई खास ग्रोथ नहीं करी है, seven point seventy seven percent की ग्रोथ जो बहुत ही कम है। टाटा स्टील पे कर्ज काफ़ी ज़्यादा और ये कर्ज बढ़ता ही जा रहा है क्योंकि कंपनी इंपोर्ट ज़्यादा कर रही है, एक्सपोर्ट कम कर रही है और प्रॉफिट्स भी कम बना रही है। अभी कंपनी के पास जो पैसा है वो सिर्फ इंपोर्ट में लग रहा है क्योंकि अदर कंट्रीज़ में जो स्टील की डिमांड है बहुत तेज़ी से डिक्रीज़ हुई है, या हम बोले प्राइस जो स्टील के हैं बहुत तेज़ी से डिक्रीज़ हुए हैं। तो गाइज़ इन सभी रेशोज़ को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि आज जो आपको टाटा स्टील देखने को मिल रहा है वो सस्ते प्राइस पे मिल रहा है, लेकिन अभी भी स्टॉक का पीई बहुत हाई है, ये भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। अगर हम कंपनी के एनएससी का डेटा उठाकर देखें तो समझ में आता है कि जो टाटा स्टील है ये दिखा रहा है कि जो ट्रेड इन्फॉर्मेशन है वो क्लियरली 25 लाख की सेल क्वांटिटी लगाए हुए हैं इन्वेस्टर। ये वही इन्वेस्टर हैं जो ऑलरेडी टाटा स्टील में इन्वेस्टेड थे, अब वो चाहते हैं कि भाई हम 25 लाख स्टॉक्स को आज सेल कर दें। बायर्स भी एक्टिव हैं, ऐसी बात नहीं है। 24 लाख की बाय क्वांटिटी हमें देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल कह सकते हैं कि काफ़ी टक्कर का गेम है, जितने ही सेलर्स एक्टिव हैं उतने ही बायर्स एक्टिव हैं, जो कि इस कंपनी को पॉजिटिव डायरेक्शन दे रहे हैं। अगर आप प्री ओपन मार्केट देखें तो सब कुछ सही रहता है, तो ये जो टाटा स्टील है लगभग एक सौ छियासठ रुपये तक बढ़ सकता है, ऐसा हमें क्लियरली देखने को मिल रहा है। वहीं अगर कुछ भी नेगेटिविटी आती है, जैसा मैंने आपको बताया कि भाई स्टील के दाम गिरते ही जा रहे हैं, अगर स्टील के दाम और भी ज़्यादा गिरते हैं तो ये स्टॉक एक रुपये तक नीचे भी गिर सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हिस्टोरिकल डेटा क्या कहता है टाटा स्टील का, इसको भी हम एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं। मैं हिस्टोरिकल डेटा पे जाता हूं तो मुझे बहुत क्लियर नज़र आ रहा है कि एक सौ सत्तर रुपये टाटा स्टील सबसे हाईएस्ट गया है इस महीने में 30 सितंबर को, और जो सबसे लोएस्ट प्राइस गया था वो एक सौ सैंतालीस रुपये गया था 19 सितंबर को। तो गाइज़ ये है एनएसई का डेटा। अब चलते हैं मनी कंट्रोल पे। मनी कंट्रोल पे भी मैं यहाँ पर टाटा स्टील सर्च कर लेता हूँ। जैसे ही मैं टाटा स्टील सर्च करता हूँ तो मेरे सामने जो स्टॉक है वो कुछ इस तरह से खुल के आ जाता है। सबसे नीचे चलेंगे तो हमें देखने को मिलेगा कि टाटा स्टील का जो वॉल्यूम है कल तीन करोड़ के आसपास का ट्रेड हुआ था, आज एक करोड़ का वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि वॉल्यूम बहुत ही अच्छा नहीं है। ऐसा नहीं बोलेंगे कि भाई इस वॉल्यूम से बहुत बड़ी हलचल हो सकती है, कोई बड़ी न्यूज़, कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आती है तो टाटा स्टील का स्टॉक बहुत तेज़ी से बढ़ सकता है, क्योंकि वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है। वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है इसका मतलब साफ है कि इस स्टॉक के अंदर जो इन्वेस्टर हैं वो ज़्यादा एक्टिव नहीं है, बस नज़र में रखे हुए हैं और नज़र में अगर न्यूज़ आ जाती है तो वो इन्वेस्ट करेंगे, उसका पैनिक भी क्रिएट होगा। लेकिन अगर नज़र में वो न्यूज़ नहीं आती तो स्टॉक में ज़्यादा बदलाव हमें देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि वॉल्यूम कम है। अगर हम कंपनी का शॉर्ट एनालिसिस देखें तो समझ आता है कि भाई कंपनी में चार ही स्ट्रेंथ बची हैं और ग्यारह वीकनेसेस हो गई, यानी कमजोरी कंपनी में बहुत ज़्यादा हो गई हैं। ऐसी बातें जो कंपनी को नेगेटिव बनाती हैं वो ग्यारह हो गई हैं और ऐसी बातें जो कंपनी को पॉजिटिव बनाती हैं वो सिर्फ चार ही बची हैं। दो अपॉर्चुनिटीज़ और तीन थ्रेट कंपनी के अंदर है। तीनों थ्रेट को समझते हैं। पहला तो आरएसआई। आरएसआई एक ऐसा इंडिकेटर है जो टेक्निकली इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं और ये जो आरएसआई इंडिकेटर है यही दिखा रहा है कि अभी टाटा स्टील और नीचे गिर सकता है। बट मैं टेक्निकल इंडिकेटर को इतना पॉजिटिव नहीं लेता क्योंकि जैसे जैसे स्टॉक गिरता है तो टेक्निकल इंडिकेटर यानी कि आरएसआई आपको नेगेटिव दिखाएगा, जैसे जैसे स्टॉक बढ़ेगा तो ये इंडिकेटर हट जाएगा। अगर हम बात करें कंपनी की तो कंपनी अपने डेट में डे बाय डे इंक्रीमेंट कर रही है, जो कि अच्छी बात नहीं है। एनुअली रिपोर्ट उठाकर देखेंगे तो कंपनी का कर्ज बढ़ता ही जा रहा है, तो ये भी एक बड़ा खतरा है। और वहीं कंपनी नॉन कोर इनकम ज़्यादा अर्न कर रही है, ये भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है। तो ये गाइस थ्रेट हैं जो हमने मनी कंट्रोल पे समझे, हमने कंपनी का वॉल्यूम समझा और हमने एक बात ऑब्जर्व करी टाटा स्टील को लेकर कि टाटा स्टील कहीं ना कहीं ऐसा नहीं कि कंपनी अच्छा ग्रोथ नहीं कर सकती, लेकिन टाटा स्टील सिर्फ इस वजह से आज रुकी हुई है कि ओवरऑल जो बड़ी कंट्रीज़ हैं, चाहे वो चाइना हो, जापान हो, वियतनाम हो या फिर कोरिया हो, जहाँ से स्टील का प्राइस बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा है, इस वजह से टाटा स्टील में भी हमें डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। क्योंकि जो भारत है वो इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में कर रहा है और अगर इम्पोर्ट ज़्यादा क्वांटिटी में होगा तो जितने भी डोमेस्टिक स्टील इंडस्ट्रीज़ हैं उनको बड़ा घाटा होगा। और आप खुद ही अनुमान लगा सकते हैं कि जो डिमांड और सप्लाई चैन है किस तरह से ब्रेक होगी अगर इंडिया में स्टील का इंपोर्ट ज़्यादा होता है। यहाँ पर टाटा स्टील भी ज़्यादा इंपोर्ट कर रहा है, तो हो सकता है कि इंपोर्ट करने में जो अमाउंट लग रहा है जिसकी वजह से कंपनी को कर्ज लेना पड़ रहा है और डेट टू equity इस वजह से भी बढ़ रहा हो, क्योंकि अब कंपनी चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्ट किया जाए स्टील को, क्योंकि स्टील सस्ता है और फिर जब स्टील महंगा होगा तो फिर उसको बेचा जाए, उसकी चीज़ों को बना बना कर बेचा जाए, जो भी कंपनी स्टील से बनाती है वो सारे प्रोडक्ट्स को बेचा जाए अच्छे प्राइस पे, क्योंकि कंपनी को स्टील बहुत सस्ता मिला है। तो हो सकता है कि भाई स्टील प्राइस गिरने से ये जो टाटा स्टील का शेयर है और तेज़ी से गिरे, क्योंकि कंपनी और ज़्यादा इंपोर्ट करेगी। और अगर स्टील का प्राइस बढ़ता है तो फिर कंपनी को प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा होने वाले हैं, क्योंकि कंपनी सस्ते स्टील को फिर महंगे प्राइस में भी बेच सकती है। तो गाइज़ आप इस चीज़ का ध्यान रखकर चलिए कि अगली न्यूज़ क्या आने वाली है। बाकी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो सके। और इसी तरह से बरकरार रहने के लिए मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.